हेलो गईस कैसे हैं आप सब आज इस वीडियो में जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास है Realme X2 फोन जिसको यूज करते हूँ मुझे 20 दिन से जाधा हो चुके हैं आप अगर आप इस फोन के फीचर के बारे में जानना चाहते हैं उसकी वीडियो औरेड़ी मैं बना चुका हूँ आप उस वीडियो में देख सकते हैं इस वीडियो में किसी भी फूचर की बात मैं नहीं करूँगा मैं बात करूँ आपने experience की कि 20 दिन के हिसाब से आपको इस phone को लेना चाहिए और नहीं देना चाहिए सिधा सिधा अच्छी चीज़ें बुरी चीज़ें बताऊँ एर आप देख लेना कि आपको phone अच्छा लगता है बुरा लगता है उस हिसाब से आप decide करना बहुत महंगा phone है 17,000 से स्टार्ट होता है 15,000 की price से भी शुरू नहीं होता तो जलती से विडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों शुरूआत मैं करता हूँ price और variant से ही मैं आपको बता दूँ कि इस phone का जो price है Realme X2 के अगर आप बात करें 17,000 से 4GB 64GB वाला मोडल शुरू होता है इस phone के अगर आप बात करें जो कि है Redmi Note 8 Pro इस phone का आपको 6GB 118GB वाला वैरेंट 16,000 में देखने के लिए मिलता है दोनो ही phones में आपको similar specifications भी देखने के लिए मिलेंगी दोनो ही phones काफी इछे हैं तो सिरफ price और variants के अगर आप बात करें मेरे हिसाब से Redmi Note 8 Pro आपको better value देता है क्योंकि सिरफ 16,000 में दोनों चीज़े ज़ादा है RAM 2GB ज़ादा है और storage आपको double देखने के लिए मिलती है तो बात करता हूँ मैं इस phone के display की इस phone की display की build quality के अगर आप बात करें तो दोनों ही तरफ आपको Corning Gorilla Glass 5 का sport देखने के लिए मिलेगा जो के बहुत अच्छा है काफी study phone आपको feel होगा कोई भी दिक्कत नहीं है frame जो है वो थोड़ा plastic का आपको दिया गया है लेकिन मुझे नहीं रखता उससे कोई दिक्कत है display की अगर आप बात करें तो यहाँ पर super AMOLED display है जिसकी quality यहाँ पर काफी इची है no doubt display के colors काफी इच्छे आपको देखने के लिए मिलते हैं इवन अगर मैं outdoor visibility की बात करूँ मुझे इस phone में display के related कोई भी issues देखने के लिए नहीं मिले उसी के साथ Widevine S1 का sport आपको देखने के लिए मिल जाता है तो अगर आप full HD content देखना चाहते हैं Netflix या Amazon Prime पर वो चीज़ें भी आप इस phone पर कर पाएंगे आपने सुना होगा कि Noted Pro में आपको काफ सारी दिक्कते हैं उससे related आ रही है और आप अभी तक जो है वो content HD content उस पर stream नहीं कर पा रही है इस phone पर ऐसी कोई दिक्कत नहीं है अगर आप Amazon Prime या Netflix बहुत जादा यूज़ करते हैं तो ये phone definitely आपके लिए थोड़ा बहतर option हो सकता है और काफी इची option हो सकता है इस वीडियो में आगे बैडनेस पहले मैं आपको रोजधन application के बारे में बताना चाता हूँ जिसको यूज़ करके आप पहली चीज़ तो आप news पढ़ सकते हैं, games खेल सकते हैं लेकिन उसके साथ साथ पैसे भी कमा सकते हैं अभी अगर आप देखेंगे मेरे account में 25 रुपे हैं अगर आप मेरा नीचे दिया गया invite code यूज़ करके login करेंगे तो आपको directly 50 रुपे अपने account में देखने के लिए मिल जाएंगे और काफी सारी चीज़े और भी हैं जिसकी मेल से आप इस app के जरीए पैसे कमा सकते हैं जैसके आप articles share कर सकते हैं, इस app में आपको हर रोस कुछ articles, news articles देखने के लिए मिलते हैं या फिर गेम्स खेल के और काफी सारे अलग तरीकों से भी आप इस app को इच करके पैसे कमा सकते हैं अब अमीर तो आप नहीं बनेंगे लेकिन थोड़े बहुत पैसे आप जरूर इस app के जरीए कमा पाएंगे बैटरी के अगर हम बात करें तो सिरफ 4000 mh की बैटरी देखने के लिए मिलती है क्योंकि 4000 इतना कोमन हो चुका है तो 4000 के साथ अब सिरफ लगना शुरू हो चुका है तो I don't think के बैटरी बैकप बुरा है लेकिन 4000 mh के हिसाप से I think थोड़ा और बहतर हो सकता है लेकिन आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है अगर आप बैटरी के लिए सोच रहे है तो बिल्कुल भी सोचने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस फोन में आपको 30 वोट की fast charging देखने के लिए मिलती है charging adapter आपको phone के box में अंदर देखने के लिए मिलेगा तो Wook flash charging है बहुत ही तेज phone charge होता है अगर आप लगपक माने तो एक घंटा दस मिनिट में आप phone को 0 से 100% तक charge कर सकते हैं तो यह बहुत ही तेज है और आधे गंटे के अगर आप percentage जानना चाहें तो 60% से उपर phone जो है वो सिरफ आधे गंटे में ही charge हो जाता है तो charging related कोई भी issues नहीं है इसलिए मुझे लगता है कि अगर थोड़ा battery backup कम भी है तो भी आप इस phone के साथ अच्छे से time निकाल सकते हैं आपको कोई जाधा दिक्कत face करने के लिए नहीं मिलेगी इस phone में एक और बड़ी खासियत जो आपको देखने के लिए मिलती है वो है इस phone के fingerprint sensor और facial recognition से related मैं आपको पता दूँ कि इस phone में जो है वो in-display fingerprint sensor आपको देखने के लिए मिलता है और इसकी speed की अगर मैं बात खरूँ यह बहुत ही तेज है बहुत सारे phones में जो physical वादा fingerprint sensor होता है उससे भी तेज है मैं आपको live demo यहाँ पर दिखाता हूँ आप देख सकते है realme X2 phone जैसे ही आप इस पर press करते हैं बहुत ही जल्दी phone unlock हो जाता है दुबारा से दिखाता हूँ दोस्तो phone जो है वो locked है fingerprint का icon यहाँ पर आया इसको आप press करेंगे और बहुत ही जल्दी phone जो हो जाता है आप देख सकते हैं दोस्तों मेरे साबसे in-display fingerprint sensor जितने भी मैंने यूज़ किये है यह fastest in-display fingerprint sensor है facial recognition हाला के fastest मैं नहीं बोलूँगा लेकिन वो भी काफी इच्छे से यहाँ पर काम करता है अगर आप उसको भी use करना जाएं तो काफी इच्छे से enjoy कर सकते हैं इस phone में तो उन चीजों से related कोई भी दिक्कत मुझे आपर नहीं है इसके बात मैं बात करता हूँ इस phone के processor की दोस्तों क्योंकि इस phone में Snapdragon 730G दिया गया है जो के थोड़ा gaming के लिए डिजाइन किया गया है तो काफी सार दोंका ही मानना है कि gaming के लिए तो भिया यह आटमेटिकली best phone हो गया है मैं आपको ये चीज बहुत साफ साफ पताना चाहता हूँ अगर आप PUBG के लिए कोई phone ले रहे हैं तो मेरे हिसाब से Redmi Note 8 Pro यहाँ पर better option है दोस्तो मेरे पास ये दोनों phones है मैं बहुत टाइम से दोनों phones पर gaming कर रहा हूँ मैं PUBG बहुत खेलता हूँ अगर आप PUBG की मेरी वीडियोस देखना चाहते हैं तो एक और चैनल पर मैं PUBG की वीडियोस भी upload करता हूँ अभी बात करता हूँ मैं इस phone की यहाँ तो मैं सीधी सीधी आपको दो चीज़े बोलूँगा पहली चीज अगर आप smooth graphics में खेलेंगे तो आप extreme frame rate तक इस phone पर नहीं खेल सकते हैं सिरफ ultra तक खेल सकते हैं जो के Redmi Note 8 Pro में अगर आप खेलेंगे तो आप extreme frame rate तक जा पाएंगे और ultra और extreme में जमीन आसमान का फरक पढ़ जाता है दोस्तों जो दो PUBG खेलते होंगे उनको यह चीज पता होगा कि frame rate से कितना फरक पढ़ता है आपके gameplay पर तो पहली चीज हुई यह दूसरी चीज अगर आप बहुत जादा high graphics पर खेलना पसंद करते हैं तो आप इस phone में HDR gameplay भी नहीं कर पाएंगे तीसरी चीज अगर आप HD gameplay भी करते हैं तो वहाँ पर again आपको frame rate जो है वो Redmi Note 8 Pro से कम देखने के लिए मिलेगा तो यह सारी चीजे मिला के अगर मैं सीधी सीधी बात आपको बोलूँ Redmi Note 8 Pro में जो MediaTek का Helio G90T दिया गया है वो Snapdragon 730G से काफी अच्छा परफॉर्म करता है एटलिस जो optimization की गई है वो Redmi Note 8 Pro की काफी बहतर है as compared to Realme X2 तो पहले मैंने बोला कि अगर आप Netflix या Amazon Prime बगारा देखना चाते हैं तो यह phone आपके लिए best है लेकिन अगर आप gaming करना चाते हैं अगर आप PUBG Player है तो मेरे हिसाब से Redmi Note 8 Pro क्यूंकि आपको 6GB वाला variant भी देदेगा उसे कम price में तो मेरे हिसाब से Redmi Note 8 Pro better option है एक और चीज इस phone की जो मैं थोड़ी बुरी बोलना चाहूँगा वो है यह के इस phone में आपको screen recorder भी काफी घटिया सा दिया गया है अगर आप again gaming करते हैं या किसी भी purpose से अपने phone की screen को record करना चाते हैं तो सिरफ 720 pixels में आप screen को record कर सकते हैं internal sounds आप record नहीं कर सकते तो वहाँ पर काफी सारी limitations हैं इसका internal screen recorder भी काफी बुरा है हालांकि इस phone में भी आपको UFS 2.1 storage देखने के लिए मिल जाती है जो के काफी fast है और वो आजकल आपको 15,000 की price में अगर आप देखेंगे हर phone में देखने के लिए मिल जाएगी इसके बाद मैं बात करता हूँ cameras की दोस्तो अगें cameras में जो है वो थोड़ा एक standard बन चुका है आपके 64 Mac अपसल का camera तो आपको हर phone में primary देखने के लिए मिल जाता है ऐसे ही आपको Redmi Note 8 Pro में भी 64 Mac अपसल का camera देखने के लिए मिलता है जो के अगें Redmi Note 8 Pro में भी similar तरीके से आपको देखने के लिए मिलते है पहला जो main camera है वो है 64 Mac अपसल का दूसरा camera यहाँ पर 8 Mac अपसल का आपको ultra wide angle lens देखने के लिए मिलता है जिसे आप wide angle shots ले सकते हैं 2 Mac अपसल का आपको यहाँ पर macro lens दिया गया है तो actually मैं वो 2 Mac अपसल का camera काफी ची से perform करता है चाहे आप जो भी device देना चाहें हर phone की मैं बात कर रहा हूँ उसी के साथ last वाल जो camera है 2 Mac अपसल का depth sensor है जो के again आपको थोड़ा portrait photography में help करेगा अगर आप depth effect देखेना चाहते हैं उस चीज में help करेगा तो overall अगर मैं cameras की बात करूँ rear cameras इस phone में amazing है कोई भी दिक्कत आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी थोड़ी ओर specific cases में अगर मैं चला जान तो आपको बता दूँ के इसमें आप 4K 30fps सक शूट कर सकते हैं slow motion अगर आप शूट करना चाहें तो 960fps शूट कर सकते हैं अब इन चीज़ों की मैं बात जादा इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि features की video इस phone की मैं already बना के 15 minute की video post कर चुका हूँ अगर आप इस phone के सारे features के बारे में जाना चाते हैं जो के आज गल पीछे की तरफ 4864 के चकर में आगे का camera कम किया जा रहा है अगर आप recent कुछ phones देखें तो आपको जनरली आगे की तरफ 12 या 13 अपिसल का camera देखने के लिए मिलता है जिससे बहुत better quality आपको इस phone में देखने के लिए मिल दाएगी क्योंकि इसमें आपको 32 अपिसल का front camera भी देखने के लिए मिलता है तो वो definitely real में ने एक बहुत अच्छी चीज़ की है इस phone में जो के मेरे को personally बहुत अच्छी दगी है लास्ट इस phone के software की भी बात कर लता हूँ तो इस phone में आपको ColorOS 6.1 देखने के लिए मिलता है जो के Android 9 पर वग करता है अब जो है ये ColorOS काफी बढ़िया हो चुका है पहले के मकाबले कर मैं बात करूँ अभी भी best नहीं है अभी भी मैं ये नहीं बोलुगा के stock Android जितना smooth है या फिर MIUI जितना stable है स्टिल ColorOS अब काफी बहतर हो चुका है और मेरे हिसाब से अब ये काफी usable है और काफी इच्छे से use किया जा सकता है features भी देरे देरे और आपको देखने के लिए मिल रहे हैं अब इसमें dark mode भी आपको देखने के लिए मिल चुका है 20 दिन के usage के experience के हिसाब से अब आप decide कीजे के आपको कौन सी चीज़ करने है फोन के उपर और उस हिसाब से आपको कौन सा फोन best आपको value देगा तो इस वीडियो में अभी के लिए यही था दोस्तों अगर आप कुछ और वीडियोस देखना चाते हैं तो हमारे चैनल पर नीचे कमेंट करके बता सकते हैं मैं ट्राइ करूँगा कि आपके लिए वीडियोस देखे आ पाऊँ इस वीडियो को देखने के आपका बहुत बहुत देन आवा दोस्तों